Very good morning my dear students. Myself Nitesh, assistant professor in economics. आज की क्लास में हम पढ़ेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था का टॉपिक niti Aayog. जैसा कि आप सभी जानते हैं, niti Aayog का गठन योजना आयोग के स्थान पर किया गया है। जैसा कि आपको पता है, योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को किया गया था और 2015 में योजना आयोग के स्थान पर या योजना आयोग का स्थान niti Aayog ने ले लिया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे योजना आयोग की कि योजना आयोग क्या था। स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में आर्थिक कार्यक्रम समिति का गठन किया। इस समिति ने 25 जनवरी 1948 को अपने प्रस्ताव में यह सिफारिश की कि देश में एक स्थायी योजना आयोग की स्थापना होनी चाहिए, जिसके फलस्वरूप 15 मार्च 1950 को योजना आयोग यानी प्लानिंग कमीशन का गठन किया गया। योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को। इसीलिए हम इसको संविधानोत्तर संस्था कहते हैं, क्योंकि संविधान में इसका उल्लेख नहीं है। ये संस्था संविधान के बाद गठित हुई थी। तो प्लानिंग कमीशन यानी योजना आयोग का जो गठन है वो 15 मार्च 1950 को किया गया। योजना आयोग की अनुशंसा पर पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 1951 से प्रथम पंचवर्षीय योजना लागू की गई। विश्व में सबसे पहले सोवियत संघ ने वर्ष 1928 में पंचवर्षीय योजनाओं को प्रारंभ किया। योजना आयोग ने भारत में एक शक्तिशाली परामर्शदात्री अभिकरण का रोल निभाया है। वर्तमान में योजना आयोग की जगह niti Aayog ने ले ली है। यानी 15 मार्च 1950 में जो योजना आयोग गठित किया गया, 2015 में वो स्थान niti Aayog ने ले लिया है। अब हम डिटेल से बात करेंगे niti Aayog की। 65 वर्ष पुराने योजना आयोग को नया रूप तथा नाम देते हुए National Institute for Transforming India, National Institute for Transforming India niti Aayog के गठन की घोषणा 1 जनवरी 1950 को की गई। 15 अगस्त 2014 को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर अपने संबोधन में योजना आयोग को समाप्त कर नई संस्था गठित करने की बात कही। Niti Aayog की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करेंगे। पैंसठ वर्ष पुराने योजना आयोग को खत्म करते हुए Niti Aayog का गठन किया गया। एक जनवरी 2015 को इसकी घोषणा की गई और देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो Niti Aayog के पदेन अध्यक्ष होते हैं। Niti Aayog की मुख्य भूमिका राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विभिन्न नीतिगत मुद्दों पर केंद्र तथा राज्य सरकारों को जरूरी रणनीतिक तथा तकनीकी परामर्श देने की होगी। आयोग के लिए तेरह सूत्री उद्देश्य रखे गए हैं। इस आयोग में राज्य के मुख्यमंत्रियों तथा निजी क्षेत्र के विशेषज्ञों को अधिक अहम भूमिका दी गई है, जो संघीय ढांचे को मजबूत करेगी, जबकि योजना आयोग में केंद्रीयता को महत्व दिया गया था। अब हम देखेंगे Niti Aayog और योजना आयोग में अंतर। Niti Aayog एवं योजना आयोग में अंतर निम्नलिखित हैं। Niti Aayog, यह योजना आयोग की मुख्य भूमिका राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विभिन्न नीतिगत मुद्दों पर केंद्र और राज्य सरकारों को जरूरी रणनीतिक व तकनीकी परामर्श देना होगा, जबकि योजना आयोग की प्रकृति केंद्रीकृत थी। सेकंड, Niti Aayog मोदी सरकार के टीम इंडिया और सहकारी संघवाद के विचार का मूर्त रूप होगा, जबकि योजना आयोग देश के विकास में संबंधित योजनाएं बनाने का काम करता था। योजना आयोग ने बारह पंचवर्षीय योजनाएं बनाई हैं। Niti Aayog में देश भर के शोध संस्थानों और विश्वविद्यालयों से व्यापक स्तर पर परामर्श लिए जाएंगे, जबकि योजना आयोग के अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री ही होते थे, लेकिन कभी भी मुख्यमंत्रियों से सलाह नहीं ली जाती थी। अगला अंतर है, Niti Aayog में विश्वविद्यालयों और शोध संस्थानों के प्रतिनिधि भी शामिल किए जाएंगे, जबकि योजना आयोग में मुख्यमंत्री अगर कोई सुझाव देना चाहते थे तो भी वे विकास समिति को देते थे, जो समीक्षा के बाद योजना आयोग को दी जाती थी। निजी क्षेत्र की भागीदारी योजना आयोग में नहीं होती थी। अब हम बात करेंगे Niti Aayog के कार्य। Niti Aayog की निम्नलिखित भूमिका होती है या निम्न कार्य होते हैं। नंबर एक, सहकारी और प्रतिस्पर्धा संघवाद। Niti Aayog सहकारी संघवाद के लिए प्राथमिक मंच के रूप में कार्य करने के साथ साथ प्रधानमंत्री व मुख्यमंत्रियों के संयुक्त प्राधिकार में राज्यों के सक्रिय सहयोग से राष्ट्रीय नीति बनाकर परिमाणात्मक व गुणात्मक लक्ष्यों के साथ इसे समयबद्ध रूप से लागू करने को प्रतिबद्ध होगा। सेकंड, केंद्र में राज्य के सबसे अच्छे मित्र के रूप में राज्यों को स्वयं की चुनौतियों से जूझने में सहायता प्रदान करने के साथ साथ तुलनात्मक लाभों व शक्ति निर्माण की ओर ले जाना है। थर्ड, विशेषज्ञों के तंत्र के रूप में राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञों की सहायक मंडली, पेशेवर एवं अन्य साझेदारों के माध्यम से मुख्यधारा के बाहरी विचारों तथा विशेषज्ञता को सरकारी नीतियों व कार्यक्रमों के प्रयोग में लाना। अगला है मतभेद समाधान में केंद्र, राज्य, अंतर्राष्ट्रीय व अंतरक्षेत्रीय के साथ साथ अंतर्विभागीय समस्याओं के दल में सहायता प्रदान करने वाले एक ऐसे सहयोगी मंच के रूप में कार्य करना जो सभी के लिए लाभदायक व मान्य सामान्य को पारदर्शिता व एवं त्वरित रूप से लागू करने के लिए आम सहमति तैयार करें। अगला जो कार्य है वो शासन के क्षेत्र में रणनीतियाँ बनाने में केंद्र एवं राज्य सरकारों के मंत्रालयों को उनकी विकास योजना तैयार करने तथा समस्या समाधान संबंधी आवश्यकताओं के लिए विशेषज्ञ कोष के एक और एक से अधिक समूह निर्माण द्वारा सहायक की भूमिका का निर्वहन करना, विचारों को फैलाने के माध्यम के रूप में वस्तुनिष्ठ आलोचना एवं व्यापक प्रतिविचारों द्वारा सरकारी कार्यक्रमों एवं स्थितियों में तेजी लाने के रूप में कार्य करना। तो इस प्रकार से आज की क्लास में हमने देखा कि योजना आयोग क्या है, योजना आयोग की स्थापना कब की गई, योजना आयोग ने किस तरह से देश में पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से आर्थिक विकास में अपना योगदान दिया। योजना आयोग ने देश में बारह पंचवर्षीय योजनाएँ लागू की थी और योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को किया गया। उसके बाद 15 मार्च 1950 से लेकर के 2015 तक योजना आयोग ने देश में पंचवर्षीय माध्यम, पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से देश के आर्थिक विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। प्रधानमंत्री द्वारा 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर एक नई संस्था का गठन कर दिया गया, जिसे हम Niti Aayog के नाम से जानते हैं। Niti Aayog का हमने देखा कि फुल फॉर्म जो है वो है national institute for transforming India. और उसके बाद हमने पढ़ा आज की क्लास में कि Niti Aayog और योजना आयोग में क्या अंतर है, Niti Aayog किस तरह से अपना काम करेगा और योजना आयोग किस तरह से अपना कार्य करता था। उसके बाद हमने देखा कि Niti Aayog के क्या कार्य हैं। जिस प्रकार से महत्वपूर्ण Niti Aayog के जो कार्य हैं वो है सहकारी और प्रतिस्पर्धा संघवाद के रूप में केंद्र के, केंद्र में राज्य के एक अच्छे मित्र के रूप में काम करना, विशेषज्ञों एक, विशेषज्ञों के तंत्र के रूप में कार्य करना और मतभेद समाधान में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाना, शासन क्षेत्र की रणनीतियाँ बनाने में केंद्र एवं राज्य सरकारों की जो विकास योजनाएं तैयार करने में और लास्ट जो इसका काम है विचारों को फैलाने के माध्यम के रूप में कार्य करना। तो इस प्रकार आज की क्लास में हमने एक डिटेल स्टडी की है Niti Aayog की। अगले क्लास में हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ में। Thank you.